अस्सलामुअलैकुम everyone, welcome to my channel Sanarsh world. आज मैं शेयर करूंगी बहुत ही आसान और easy recipe veg cutlet recipe। तो चलिए बनाना स्टार्ट कर लेते हैं। मैं यहाँ 1 टेबलस्पून ऑयल ले लूँगी, आप चाहो तो बटर भी ऐड कर सकते हो। ऑयल अच्छे से गर्म होने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक लार्ज साइज़ की चॉप की हुई ऑनियन ऐड कर लेंगे। उसी तरह से 2 स्मॉल साइज़ के चॉप किए हुए कैप्सिकम ऐड करेंगे। हाफ कप चॉप किए हुए गाजर हम इसमें ऐड करेंगे। हाफ कप चॉप किया हुआ पत्ता गोभी ऐड करेंगे। आप चाहो तो बीन्स भी ले सकते हो और उसी तरह से उबले हुए स्वीट कॉर्न्स भी ऐड कर सकते हो। आप अपने मनपसंद वेजीज इसमें ऐड कर सकते हो। इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे 1 टीस्पून अदरक लहसुन पेस्ट ऐड करेंगे। आप अदरक लहसुन पेस्ट लेना नहीं चाह रहे हो तो सिर्फ लहसुन को दरदरा कूट कर आप इसमें ऐड कर सकते हो। 1 teaspoon black pepper powder add करेंगे। 1 टीस्पून गरम मसाला पाउडर ऐड कर लेंगे। 1 टीस्पून धनिया powder, 1 teaspoon chaat masala powder, half tablespoon मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। आप चाहो तो हरी मिर्च भी ले सकते हो। Half teaspoon turmeric powder, taste के अकॉर्डिंग थोड़ा सा सॉल्ट ऐड करेंगे और इसे हम हाई फ्लेम पर रखकर अच्छे से मिक्स करेंगे और वेजेस थोड़े से सॉफ्ट हो जाए तब तक हम इसे सॉटे कर लेंगे। तो देखिए 2 से 3 मिनट हो चुके हैं, वेजेस अच्छे से सॉटे हो चुके हैं और सॉफ्ट भी हो चुके हैं। अब मैं गैस की फ्लेम को ऑफ करूंगी, इसे रूम टेम्परेचर पे थोड़ा सा ठंडा कर लूँगी। ये थोड़े से ठंडे हो चुके हैं। मैंने यहाँ 3 आलू को पहले से बॉईल करके रख लिया था, वो इसमें ऐड करूँगी और इसे अच्छे से मैश कर लूँगी। तो देखिए मैंने मैश कर लिया है, इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। इस तरह का हमें स्टफिंग चाहिए होगा। अगर आपको स्टफिंग थोड़ा सा लूज़ लगे तो आप इसे बाइंडिंग के लिए पोहा ऐड कर सकते हो और ब्रेड क्रम्स भी ऐड कर सकते हो। मुझे ज़रूरत नहीं पड़ी इसीलिए मैं इसमें ऐड नहीं कर रही हूँ। थोड़ा सा चॉप किया हुआ धनिया और थोड़ा सा पुदीना इसमें मैं ऐड करूँगी। इसे अच्छे से मिक्स कर कर इसे मैं साइड में रख लूँगी। डिप करने के लिए हमें चाहिए हाफ कप मैदा। टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा सा सॉल्ट ऐड करेंगे। इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड कर कर इसका एक बैटर रेडी करेंगे। मैंने यहाँ पोहा ब्रेड क्रम्स बाइंडिंग के लिए नहीं लिया है, इसीलिए इस बैटर का कंसिस्टेंसी थोड़ा सा मैं थिक रखूँगी। आप अगर बाइंडिंग के लिए पोहा ब्रेड क्रम्स ले रहे हो तो इसे थोड़ा सा थिन बना लीजिएगा। मुझे इस तरह की कंसिस्टेंसी चाहिए, इसीलिए मैं इस तरह का थोड़ा सा थिक बना रही हूँ बैटर को। इसे अब मैं साइड में रखूँगी और कोट करने के लिए मैं यहाँ सेवइयाँ ले रही हूँ। आप चाहो तो रोस्टेड सेवइयाँ भी ले सकते हो। इसे हम साइड में रखेंगे और थोड़ा सा हम इस तरह का पोर्शन ले लेंगे। हाथ पर ऑयल अप्लाई कर कर इसे हम इस तरह से रोल बनाएंगे। मैं यहाँ इस तरह का शेप दे रही हूँ, आप कोई सा भी शेप बना सकते हो cutlet का। इसे हम डिप करेंगे और इस तरह से हम इसे कोट कर लेंगे। इसी तरह से मैं सारे बना लूँगी। तो देखिए मैंने सारे बना लिया है। अब मैं इसे फ्रिज में 10 से 15 मिनट के लिए रखूँगी ताकि अच्छे से सेट हो जाए। आप चाहो तो फ्रिज में रखिए, वरना आप ऐसे ही इसे फ्राई कर सकते हो। तो देखिए मैंने ऑयल को अच्छे से गर्म कर लिया है। अब मैं इसमें कटलेट्स ऐड करूँगी। गैस की फ्लेम को हम मीडियम रखेंगे और इसे अच्छे से फ्राई करेंगे। तो देखिए मैंने इसमें सारे कटलेट्स ऐड कर लिया है। आप एकदम से सारे मत डालिए, थोड़े थोड़े कर कर आप इसमें ऐड कीजिए। जब ये एक तरफ से फ्राई हो जाएंगे, कलर आ जाएंगे, तब हम इसे पलट लेंगे और दोनों तरफ से जब कलर आ जाएगा तब हम इसे निकाल लेंगे। तो देखिए एक तरफ से अच्छे से कलर आ चुके हैं। अब मैं इसे पलट लूँगी। तो देखिए ये दोनों तरफ से अच्छे से कलर आ चुके हैं। अब मैं इसे निकाल लूँगी और इसी तरह से मैं सारे कटलेट्स बना लूँगी। इसकी आवाज़ सुनिए, बाहर से एकदम क्रिस्पी, अंदर से सॉफ्ट बनकर रेडी हो चुके हैं। मैं इसे सॉस के साथ सर्व कर लूँगी। आप चाहो तो इसे ग्रीन चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हो। अंदर का लुक इस तरह का है। तो देखिए Veg कटलेट्स बनकर रेडी हो चुके हैं। अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आए, like, share, comment and subscribe to my channel. Press the bell icon to be notified every update from Sanarsh World. एक और न्यू रेसिपी के साथ मिलूंगी। Until then keep smiling. अल्लाह हाफिज़।